दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Dylan Thomas की एक famous poem Fern Hill. Fern Hill यहाँ पर एक जगह का नाम है जहाँ पर पोएट Dylan Thomas ने अपना बचपन गुजारा था। उनकी आंटी का एक फार्म था, वहाँ पे ये जगह थी। हमें भी काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी याद रहती है जो हमारे बचपन में होती है और हम फिर से एक बार उन चीज़ों को जीना चाहते हैं। पोएम को शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ चीज़ें बता दूं। पहला तो इस पोएम में इंटेंसली लिरिकल लैंग्वेज का यूज़ किया गया है। दूसरा, इसमें मेटाफर्स ही मेटाफर्स मिलेंगे, मतलब बहुत ज़्यादा मेटाफर्स यूज़ किए हैं इसके अंदर। तो शुरू करते हैं Fern Hill की समरी। हाँ जी, पोएम थोड़ी बड़ी है तो मैं इसको लाइन बाय लाइन डिस्कस नहीं कर पाऊंगा, मैं आपको स्टेंजा बाय स्टेंजा समझाने की कोशिश करता हूँ। पहले स्टेंजा में पोएट बोलते हैं कि जब मैं छोटा था उस वक्त मैं एप्पल के जो पेड़ होते हैं ना, उनकी ब्रांचेस के नीचे आराम से सोता था। मेरे आसपास जो घर थे ना, ऐसे लगता था वो बहुत खुश हैं। यहाँ पे मेटाफर्स का यूज़ करते हैं पोएट। बोलते हैं कि मेरे आसपास के घर बहुत खुश लगते थे और मेरी खुशी तो इतनी विविड थी जैसे घास की इंटेंसिटी होती है ना, वैसे। और रात के वक्त घाटी के ऊपर जो तारे सितारे चमकते हैं ना, वो तारे सितारे जितने विविड दिखते हैं ना, उतनी विविड मेरी खुशी थी उस टाइम पर। Dylan Thomas यहाँ पर बोलते हैं, टाइम उस वक्त खुद मुझे इन सब चीज़ों को एंजॉय करने का मौका देता था। वो जो दिन थे वो भी क्या दिन थे, वो दिन भी क्या दिन थे जिनको मैंने अपनी आंखों से देखा था। पोएट यहाँ पर कहते हैं कि मेरी ज़िंदगी के सबसे बेस्ट डेज थे वो। मैं ऐसा फील करता था उन दिनों में जैसे मैं उस जगह का प्रिंस हूँ। वहाँ पे गाड़ियाँ थी, वेगन्स वगैरह थी, एप्पल के बहुत सारे पेड़ थे। इन सब के बीच में मैं खुद को प्रिंस की तरह फील करता था, या फिर कह लो एक किंग की तरह। ऐसा किंग जिसने यहाँ पर इन सब चीज़ों को, इन पेड़ों को, इसकी पत्तियों को, इन डेजी फ्लावर्स को, इस घास को, इस फील्ड को, इन सब चीज़ों को बनाया हो, ऐसा फील करता था मैं। ये था पहला स्टेंजा। अब दूसरे स्टेंजा पे चलते हैं। दूसरे स्टेंजा में बोलते हैं कि जब मैं बच्चा था, जब मेरे पास कोई एक्सपीरियंस नहीं था, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ नहीं थी, तो ऐसे में जब मैं ऐसी जगह पर जाता था ना, यार्ड में, तो यहाँ पर मैं खुद को सेलिब्रिटी की तरह फील करता था। क्यों? क्योंकि मैं गाना गाता था इनके बीच में, इस फार्म के बीच में। ऐसा लगता था जैसे मैं घर में हूँ। ऊपर सूरज चमक रहा होता था और टाइम ने मुझे अलाउ कर रखा था कि मैं ये गोल्डन टाइम को जीऊँ, इस गोल्डन टाइम में खेलूँ। बच्चा था, एक्सपीरियंस नहीं था, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ नहीं थी, तो ऐसे फील करता था जैसे मैं कोई हंटर भी हूँ और शेपर्ड भी हूँ। और मैं अपना ट्रम्पेट साथ में लेकर चल रहा हूँ, जिसको जब भी मैं बजाता तो मेरे पीछे जो गाय चलती रहती थी ना, वो गाती थी साथ के साथ। और पहाड़ों पे जो फॉक्स थी ना, मतलब लोमड़ियाँ वगैरह, वो भी ज़ोर से चिल्लाती थी। उस वक्त मैं क्या करता था, पत्थर उठाता था और पानी में मारता था, जो स्ट्रीम्स थी वो भी बहुत होली लगती थी। दूसरा स्टेंजा यहाँ पे ख़त्म होता है, वो तीसरे स्टेंजा में बोलते हैं कि मैं अपना पूरा दिन ऐसे ही निकालता था। वहाँ पे जो किसान होते थे, फार्मर्स, वो अपने खेतों के बाहर जो बाड़ा लगाते हैं वो इतना बड़ा करते थे जैसे एक घर की छत हो, एक घर की छत के बराबर बड़ा कर लेते थे उसको। और चिमनी से जो धुआं बाहर निकलता था, ऐसे लगता था जैसे कोई गीत, जैसे कोई गाना हो। वो दिन ऐसे थे कि आप पूरा दिन फ्रेश हवा में खेल सकते हो। और उस वक्त वहाँ पर जो आग जलती थी ना, वो भी घास की तरह ग्रीन थी। और रात को जब तारों से तारों के नीचे मैं सोने की कोशिश करता था तो मैं सो नहीं पाता था। ऐसे लगता था जैसे उल्लू जो थे उस फार्म के, वो इस पूरे फार्म को कहीं और उड़ा के ले जाएंगे। उस चांदनी रात में मैं नाइट जार्स की आवाज़ सुनता था, दूसरे बर्ड्स की आवाज़ सुनता था, और वहीं पास में घोड़ों के अस्तबल थे, उनकी आवाज़ भी साफ-साफ सुनाई देती थी। रात के टाइम पे इतना अंधेरा होता था कि घोड़े पूरी तरह से गायब दिखते थे, लेकिन बस उनके जो बाल थे वो चमकते थे। मतलब पूरा फार्म गायब हो जाता था अंधेरे में। यहाँ पर वो तीसरा स्टेंजा भी कंप्लीट करते हैं, चौथे स्टेंजा की तरफ बढ़ते हैं। और जब मैं रात को सो के सुबह उठता था, जागता था, फिर से फार्म मेरे सामने आ जाता था। ऐसे लगता था फिर से एक फ्रेश फार्म मेरे सामने आ गया है, कुछ भी पुराना सा नहीं लगता था। ऐसे लगता था जैसे कोई भटकता हुआ आदमी ओस में दिखाई देता है ना, और उसके कंधे पे एक मुर्गा बैठा हो, वैसे हर चीज़ उस फार्म में शाइन करती थी, हर चीज़। ऐसे लगता था, इनफैक्ट ये बोलते हैं कि ऐसे लगता था जैसे गार्डन ऑफ ईडन था ना, जेनेसिस में एडम और ईव का, जिसमें एडम और ईव को बनाया गया था, वैसे ही लगता था Fern Hill. आसमान जो रात को चला जाता था, सुबह लौट के वापस आ जाता था, सूरज वापस खिल जाता था, वहीं की वहीं सारी चीज़ें वापस आ जाती थी। रात से फिर जो सुबह होती थी ना, तो ऐसे लगता था जैसे गॉड ने सबसे पहले अंधेरे में लाइट बनाई थी ना, वैसे ही सुबह हुई है। दोस्तों ऐसा माना जाता है कि भगवान ने जब दुनिया बनाई थी सबसे पहले लाइट को बनाया था। सेम उस चीज़ से कनेक्ट करते हैं यहाँ पर पॉइंट और बोलते हैं कि ऐसे लगता है जैसे इस फील्ड की हर एक चीज़ गॉड को प्रेज कर रही है। नेक्स्ट स्टेंजा में सेम चीज़ बोलते हैं यहाँ पर पॉइंट, बोलते हैं कि मैं सेलिब्रिटी जैसा फील करता था। वहाँ पर जो लोमड़ियाँ थी, बर्ड्स थे, उन हैप्पी हाउसेस के बीच में, और जो आसमान में न्यूली फॉर्म्ड क्लाउड्स जो हैं, जो बादल वगैरह जिनकी अभी अभी फॉर्म बनी है, उनके बीच में सेलिब्रिटी की तरह फील करता था। मेरा जो दिल था वो बहुत खुशी से भरा हुआ था। सूरज जिसकी रोशनी हर दिन के साथ में वापस लौट आती थी, मैं बिना किसी परवाह के वहाँ पर दौड़ता भागता रहता था और मुझे किसी चीज़ की कोई परवाह नहीं थी। और वो वही सारी चीज़ें रिपीट करता है जो फर्स्ट स्टेंजा में बोलता है। अब आखिरी स्टेंजा में पॉइंट क्या बोलते हैं यहाँ पर कि उस वक्त तो मुझे कोई चिंता नहीं थी, उन दिनों में मैं इनोसेंट था, एक बकरी के बच्चे की तरह। टाइम मुझे जाने कहाँ कहाँ ले गया, कैसे कैसे कहाँ कहाँ गाइड किया। उस वक्त कोई चिंता नहीं थी ना। जब मैं सोने जाता था तो मुझे नहीं पता था कि जिस तरह से टाइम उड़ता चला जा रहा है, पास होता चला जा रहा है। और ऐसे ही एक दिन जब मैं उठा तो देखा कि अब मैं बच्चा नहीं हूँ। अब यहाँ पर स्पीकर रोना शुरू करता है, कहता है कि ओ when I was young and happy in the short childhood I was granted, granted by time, embraced by time. यहाँ पे पोएट बोलते हैं कि मेरा बचपन बहुत शॉर्ट टाइम था, I was granted, time ने मुझे गले लगाया, लेकिन आज मेरी सिचुएशन बिल्कुल समुद्र की तरह है। समुद्र जो अपनी चेन्स में लॉक है, वैसे ही मैं लॉक हो चुका हूँ। यहीं इन्हीं लाइंस के साथ में ये पोएम खत्म होती है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आई होगी और पसंद भी आई होगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।